नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. PM Modi के एक बयान ने बहुत सारे मीडिया एंकरों, बीजेपी नेताओं और modi सरकार के मंत्रियों को फंसा दिया है कि अब बोले तो बोले क्या। जो बीजेपी नेता कभी राहुल गांधी पर आरोप लगाते थे कि देश के वेल्थ क्रिएटर्स को गाली देते रहते हैं, अंबानी अडानी की बुराई करने के अलावा राहुल गांधी को कुछ नहीं आता। अब PM Modi ने जब राहुल गांधी पर आरोप लगाया कि अडानी अंबानी से टेम्पो भर के नोट लिए हैं, तो बीजेपी नेताओं के लिए जवाब देना मुश्किल हो गया है। Navika Kumar के एक सवाल से भागते नजर आए modi सरकार में मंत्री piyush goyal. उत्तर मुंबई से चुनाव लड़ रहे हैं और navika Kumar क्या सवाल पूछती हैं और piyush goyal क्या जवाब देते हैं, बड़ा दिलचस्प सवाल है और जवाब दिखाता है कि कितना डर गए हैं अंबानी अडानी पर बोलने से modi सरकार के मंत्री और बीजेपी नेता। Navika Kumar सवाल करती हैं, प्रधानमंत्री का एक स्टेटमेंट आया जिसने सनसनी मचा दी। उन्होंने कहा अडानी अंबानी टेम्पो में भर भर के काला धन कांग्रेस को दे रहे हैं। मैं पूछना चाहती हूं इस स्टेटमेंट के पीछे का लॉजिक क्या है। बहुत अच्छा सवाल किया Navika Kumar ने, बहुत अच्छा सवाल किया। पत्रकारों को ऐसे ही सवाल करने चाहिए, piyush goyal से भी, देश के प्रधानमंत्री से भी। Navika Kumar के इस सवाल पर piyush goyal बुरी तरह फंस जाते हैं और जवाब नहीं दे पाते कि बोले तो बोले क्या। piyush goyal क्या जवाब देते हैं? मैं उत्तर मुंबई चुनाव में लगा हूं, प्रधानमंत्री जी ने जो कहा उसके बारे में तो आपको प्रधानमंत्री जी से ही पूछना चाहिए। यानी सवाल से भाग जाते हैं piyush goyal. अगर यही सवाल Navika Kumar राहुल गांधी के बारे में पूछती कि अडानी अंबानी पर राहुल गांधी ऐसे ऐसे बयान देते हैं, तो यही piyush goyal बोलते कि देश में धन अर्जित करने वालों के लिए, रोजगार पैदा करने वालों के लिए राहुल गांधी ऐसे ही अनाप शनाप बोलते रहते हैं। लेकिन चूंकि मामला PM Modi का था, मामला अडानी अंबानी से जुड़ा था, तो piyush goyal को समझ नहीं आया कि बोले तो बोले क्या, इसलिए बोल दिया कि यह सवाल तो आपको प्रधानमंत्री जी से ही पूछना चाहिए। और प्रधानमंत्री का इस पर क्या रिएक्शन है? इंडिया टीवी के एंकर सौरभ शर्मा ने सवाल पूछा था कि अगर आप इतना बड़ा स्टेटमेंट देते हैं कि बोरे भर के, टेम्पो भर के अडानी अंबानी कांग्रेस को काला धन दे रहे हैं, तो ये बात हम नहीं मान सकते कि देश के प्रधानमंत्री को इसकी जानकारी नहीं है, अगर आप सार्वजनिक करना चाहें तो। उसके जवाब में PM Modi सवाल को हंसी मजाक में टाल गए, मस्करी में टाल गए, और यह दिखाता है कि PM Modi ने मस्करी में ही ऐसा बयान दिया था। अब modi सरकार के एक ही मंत्री इस सवाल का जवाब दे सकते हैं और उनका नाम है अमित शाह। और आखिर में क्या जवाब दिया जा सकता है? आखिर में जवाब अमित शाह यही दे सकते हैं कि यह तो दरअसल एक जुमला था, चुनाव में इस तरह की जुमलेबाजी चलती रहती है, आप इसे गंभीरता से क्यों लेते हैं? यही जवाब आखिर में सिर्फ अमित शाह दे सकते हैं, जैसे कि 15 लाख रुपए को लेकर दिया था। आप piyush goyal के इस तरह सवालों से भागने को लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।